आप देख रहे हैं CHANCHAL TV कुशलगढ़ कुशलगढ़ क्षेत्र में शनिवार 16 सितंबर को भारी बारिश होने के कारण अंतिम संस्कार नहीं कर पाए परिजन। कुशलगढ़ नगर के शास्त्री कॉलोनी वार्ड नंबर एक में राहुल पवार दमामी का पुत्र क्रिश पंवार पिछले कुछ दिनों से बीमार होने के कारण वह दाहोद और बड़ौदा हॉस्पिटल में भर्ती रहा और अन्य बीमारी बढ़ने से हालत नाजुक होने के कारण चार साल पाँच महीने के क्रिश पवार का निधन हुआ। परिजनों को सूचना मिलने पर पहुंचे गुजरात बड़ौदा के हॉस्पिटल और वहां से एम्बुलेंस लेकर शाम को चार बजे पहुंचे कुशलगढ़, जिसका शव यात्रा अंतिम संस्कार पाँच बजे रखी गई थी और कुशलगढ़ मुक्तिधाम घाट नागनाथ मंदिर के पास शव यात्रा को लेकर पहुंचे, जहां हिरन नदी में पानी का बहाव ज्यादा होने के कारण अंतिम संस्कार नहीं कर पाए परिजन। कुशलगढ़ क्षेत्र के मुक्तिधाम घाट पर असुविधा व कुछ कमियां होने के कारण मुक्तिधाम के अंदर घुसा पानी अंतिम संस्कार को रोकना पड़ा, परिजन हुए परेशान। दूसरे दिन बारिश होने के कारण शव को लेकर कुशलगढ़ से तीन किलोमीटर दूर मोर नदी ले जाकर अंतिम संस्कार किया।